हलो दोस्तों, वेलकम तो गेट अकाडमी, तो आप सभी ने टेस्ट रिस दिया होगा, मतलब टेस्ट दिया होगा जो विकली टेस्ट रैप प्रोडक्शन इंजिनियरिंग का उम्मीद करता हूँ, जो नहीं दे रहा है, बार बार मैं हमेशा मेंशन करता हूँ कि आपको टेस् किस तरह के से चल रहा है, चलिए, इस वीडियो में मैं टेस्ट का सॉलूशन डिस्कॉशन करूँगा, उससे पहले आप वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, शेयर करने के लिए मैं बोलता हूँ, लेकिन बहुत कम लोग मानते हैं, मैं जानता हूँ, जितना भी, जैसा भी आपको लगता है, वो कीजिए, सुरू करते हैं, कुश्टन से, बात करते हैं, जो टेस्ट में गया सवाल है, जैसे कि यह पहला सवाल आपको कास्टिंग से दीख रहे तो इसका सॉलूशन क्या हphonाँ, उस पर दिसकुशन करते हैं, यह कहए, दो वॉल्यम फ्लॉर meter cube per minute, per minute में दिहान रखिएगा, और कह रहा है, the top of the sprue has a diameter of 25 mm and its length is 250 mm, then the diameter of the sprue at the bottom in order to prevent the aspiration effect is in mm, mm में पूछ रखा है, so basically अगर माँ बात करूँ तो ये इस तरीके से कुछ रहने माला है, ऐसा कुछ है, बिल्गुल सब, so ये आपका क्या है, यहाँ पे ये height नहीं दे रखा है, this is your what, pouring basing height, and this is your sprue height, sprue height दे रखा है, कितना है ये, 250 mm, ये दे रखा है, अगर मैंने इसको section 1 बोला, ये section 2 हो गया, ये section 3 हो गया, यहाँ पे आपको diameter दे रखा है, इसका 25 है, the starting of, top, top die of sprue, यही तो sprue है, उपर वाला pouring basin है, yes sir, so यहाँ पे अगर हम बात करें, आपका जो volume flow rate है, that is your 0.03 meter cube per minute, should be equal to area 2 into velocity 2, yes sir, यहाँ पे जो area होगा, और यहाँ पे जो velocity होगा, उसके बराबर, and that should be also equal to area 3 and velocity 3, आपको basically यहाँ का diameter पूछा है, mm है, यहाँ का diameter पूछा है, mm है, so वो कैसे लिका लेंगे, हमको पहले V2 लिकालने के आवशकता पड़ेगी, क्यों V2, क्योंकि V3 के आवशकता है, बिना V2 या HP height लिकाले, बिना आप V3 नहीं लिकाल पाएंगे, so V2 से आप HP height लिकाल सकते हैं, और वहाँ से directly V3 लिकाल के, आप area 3 लिकाल सकते हैं, और area 3 से आप dia 3 लिकाल सकते हैं, dia आपको पूछ रखा है, ठीक है, so चलिए यह देखते हैं, एक चीज़ याद रखना है कि यह meter cube per minute में है, तो इसको मैं second में convert कर दे रहा हूँ, तो meter cube per second में है, तो velocity जो आएगा, में meter में convert कर दिया, yes sir, so जो velocity आने वाला है, वो meter per second में हैगा, कितना आ रहा है, calculate करने पर यह आ रहा है, one point round up करके, zero two meter per second, यही है, और यह आपका root over two g hp के बराबर हो जाएगा, yes sir, अरे भाया, यही तो आपका velocity हो गए, यहाँ पे, root over two g hp, और यह meter per second में है, तो g की value आप 9.81 meter per second square में रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जो hp आएगा, वो आजाएगा, meter में, तो hp is equal to, यहाँ से, आपका जो मिल रहा है, वो है, 0.0530 meter, यह आपका hp मिल गया है, तो total height ht अगर में मुझे लिकालना है, तो वो हो जाएगा, hp plus hs, hp आपका आ रहा है, 0.0530, hs है, 0.25 meter, अना 200 mm मतलब 0.25 meter, so, यह finally, जो ht है, वो आपका आ जाएगा, 0.303 meter, yes, 0.303 meter, ठीक, यह सब calculation आपके होंगे, यह steps है, यह ht लिकल जाएगा, तो ht से आपका क्या लिकल जाएगा, वी 3 लिकल जाएगा, बिलकुल सरी, यह meter में कोई दिक्कत नहीं है, तो आपका, again, जो, आपका volume flow rate है, उसको second में convert कर लिया, तो meter cube per second should be equal to area 3, मतलब pi by 4, d3 square, into, आपका velocity v3, d root over 2g, ht, g कितना हो जाएगा, 9.81, और total height is going to be 303, so यहाँ से आपका d3 लिकलेगा, और यह जो d3 आएगा, वो अभी meter में आएगा, वो किस में आएगा, meter में आएगा, इसको mm में convert कर लेना भाई, हजार से multiply करके, so यह meter में आपका है, अगर 0.0161, और आपका, अगर mm में कर रहा है, तो यह 16.15 mm आने वाला है, 16.15 mm should be the answer, तो सवाल as such अगर मैं बोलूं, तो yes, कही ना कहीं आपके पूरे जो concepts हैं, वो इस पे revise हो जाएंगे, चेक है ना, so यह आपका casting का सवाल था, आगे बढ़ा है, दूसरा सवाल की हूर, आप चाहो तो screenshot ले सकते हैं, चेक, अगला सवाल, welding का सवाल है, कह रहा है, the DC power source of, for arc welding has the characteristic, 8V plus 6I is equal to 660, where V is equal to voltage in old, I is the current in ampere, for the maximum arc power, at the electrode, voltage should be set as, आपको maximum arc power के लिए क्या बोला है, voltage क्या होगा, so चलिए देखते हैं, सबसे पहली बात, तो power is equal to, आपको पता होना चीए, V into I होता है, और आपका जो characteristic दे रखा है, वो voltage और current के term में दे रखा है, बिल्कुम सर्, आपको क्या लिकालना है, voltage लिकालना है, yes sir, कि आपका voltage किस volt पे set करना है, for the maximum power, so इक काम करो, ये वाले जो equation है, इसको अगर मैंने equation 1 दे दिया, इसको equation 2 दे दिया, तो from the equation 2, आप I लिकाल सकते हैं, yes sir, 660 minus 8V divided by 6, so I जो लिकाले हो, वो किस के term में आगे है, V के term में आगे है, अब इसको इस equation में put कर दूँगा, I की value, ये जो I है, उसको अब equation number 1 में put कर दूँगा, तो क्या जो power है, वो V के term में आ जाएगा, yes sir, और maximum power के लिए बोल रहे है, तो उसको V के respect में differentiate करके equal to 0 कर दो, वहां से आपका voltage लिकालाएगा, सवाल खताम, छेक? So, P is equal to V into 6, 6, 0 minus 8V divided by 6, yes sir, So, यहां से, अगर मैं बात करूँ, तो यह हो जाएगा, आपका power, P is equal to 1 by 6, बाहर लिकाल दिया, यह हो जाएगा, आपका 6, 6, 0 V minus 8 V square, yes sir, यह होने वाला, अब इसको differentiate कर देते हैं, DP by DV, voltage के respect में, तो यह हो जाएगा, 1 by 6, 6, 6, 6, 0 minus 16 V, yes sir, equal to 0, equal to 0 maximum power के लिए, so यहां से आपका V लिकल के आ जाएगा, V is equal to कितना आ रहा है, V is equal to 41.25 volt, 41.25 volt, this should be the answer, अच्छे, इसमें power pools दिये रहते हैं, तो क्या करते हैं, कि यह voltage लिकला, इस voltage को इस equation में put करूँगा, V की जगा, वहां से I लिकलेगा, voltage into I is going to be your power that particular time, तो ध्यान रखना, यह छोटी-छोटी बाते हैं, जो आपको फसा सकती exam में, इसलिए इस तरीके के questions मैं कोशिश कर रहा हूं कि आपको मिलते रहें, आगे problem, अगला सवाल, basic सवाल है, that is your, the side and face cutter of 180 mm diameter, diameter दे रखा है आपका milling cutter का 180 mm, T दे रखा है 10, it operates at the cutting speed 80 meter per minute with the table transverse of 80 mm per minute, the feed per tooth of the cutter is, so इसमें feed per tooth बोल रखा है, और आपको पाता है, जो feed per tooth होता है, Ft is equal to Fm upon Zn, Fm क्या है, Sir, यह table transverse है, यह कितना हो गया है, 80 mm per minute, ठीक है, अच्छी बात है, जो Z है, वो क्या है, number of teeth, that is your 10, दे रखा है, और यह आपका N, कैसे लिकाल सकते हैं, V is equal to क्या हो जाएगा, Sir, pi Dn divided by 1000, तो यह आपका किस में आजाएगा, meter per minute में आजाएगा, D आपका mm में रखेंगे, तो यहाँ से V into 1000 divided by pi into D, D कितना है, 180 mm, So, यह basically आपका N हो जाएगा, इतना, So, यहाँ से आपका app, D, feet per tooth आजाएगा, कितना आ रहा है भाई, feet per tooth, प्री-calculated है, यह आपका 0.251 mm per tooth देखने को मिल रहा है, ठीक, option A should be correct, for this question, option A आपका सही जाहेगा, ठीक, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाब, कह रहा है, यह मशीनिंग का सवाल है, इन और्थोगोनल मशीनिंग आपरेशन, फॉलोईंग इंफोर्मेशन आर अप्टें विर्थ आप कर दे रहा है, मतलब आपको B दे रहा है, यह सर, विर्थ आप कर दे दिया है, अनकट चीप थिकनेस मतलब आपको T दे दिया है, शेर एंगल मतलब 5 दे दिया है, फ्रस्ट फोर्स मतलब F T दे दिया है, कह रहा है, यूजिंग मर्चेंस अनलिसिस, for the minimum energy consumption, the specific cutting pressure, specific cutting pressure is nothing but your specific energy, उसी के बारे में पूछ रखा है, इस पर आपको क्या चीए, specific cutting pressure is nothing but a specific cutting, specific energy, yes sir, यह हो जाएगा, B T V, this is material removal rate, this is power, power divided by material removal rate, material removal rate in case of orthogonal machine, so, यहां से आपका यह velocity और यह velocity cancel हो जाएगा, क्योंकि दोनों cutting velocity है, with the same unit मैंने रखा, तो यह cancel हो जाएगा, so basically आपको app C by B T, तो B और T पता है, app C नहीं पता है, app T पता है, so app C हमको लिकाला है, तो कैसे लिकाल सकते हैं, हम एप C ऐसे तो लिकाल सकते हैं, हमारे पास, अगर हम merchant circle से जाएग, तो आपका इस तरीके से कुछ डाइग्राम बनता है, this angle is nothing but beta minus alpha, यह होता है आपका app C के बराबर, यह होता है आपका app T के बराबर, तो app T दे रखा है, app C नहीं दे रखा है, app T के बराबर है, ठीक, तो अगर मैं इस पे trigonometry लगाऊं, तो क्या होगा, app T by app C is equal to 10 beta minus alpha, मतलब 10 beta minus alpha is equal to app T by app C, yes, app T दे रखा है, app C नहीं दिया है, beta और alpha की value भी नहीं दे रखा है, लेकिन यह बोल रखा है कि minimum energy consumption, मतलब बेसिकली आपका जो merchant analysis का, जो equation as share angle, मतलब relation between the share angle, friction angle, that is your beta, and rake angle, that is your alpha, तो beta क्या है आपका friction angle है, alpha क्या है आपका rake angle है, तो वहाँ से अपलिका सकते हैं किया, yes sir, हमारे पास क्या होता है, 2 5 plus beta minus alpha is equal to 90 degree, यह relation होता है, हाँ sir, 5 कितना दे रख थर्टी degree, तो 30 into 2, that is your sister, तो यहाँ से beta minus alpha is equal to आपका direct आजाएगा, 30 degree, अरे यह sister, तो 90 minus sister, that is 30, हमको तो चाहिए था, beta minus alpha, individual value की जरूवत नहीं है, so yes, beta minus alpha ही चाहिए था, so यहाँ से आपका जो app C है, वो लिकल क्या आजाएगा, app T मतलब 2000 divided by 1030, कितना आ रहा है भाई है, 3464.1 newton, 3464.1 newton, so cutting pressure इस पर value put कर दीजे, specific cutting pressure, S is equal to 3464.1 divided by B into T, 8.8, so यहाँ से specific cutting pressure, अच्छे यह उपर वाला जो value है, वो newton में है, यह नीचे वाला mm square में आ जाएगा, तो newton per mm square is going to be mega pascal, so यह mega pascal में आ रहा है, 541.2, 541.26 mega pascal, 541.26 mega pascal, ठीक, so specific cutting pressure, उसी को बोलते हैं, पहली बात कर रखें, class में तो यह ध्यान रखिएगा, आज यह बढ़ते हैं, अगरे question क्यों है, क्योंबर 5, कराश चलिंदर कल बार of 200 mm diameter and 600 mm length, आज तो अगर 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 अगर, time tool को change करने के लिए 3 minute लगता है, tell us tool life equation दे रखा है, that is your Vt to the power point 80 equal to 80, where V is the cutting speed in meter per minute and T is the tool life in minute, what percentage of machining will complete before first tool change? पहला tool change करने से पहले, अगर मैंने कहा कि मुझे machining के लिए, एक component को machining करने के लिए, कितना time लग रहा है, Tm is equal to L divided by F answer, मतलब L कितना है, 600 mm और आपका L कितना है, 0.4 and कितना है, 150 rpm, so यहां से यह कितना आ जा रहा है, Tm आपका आ जा रहा है, 10 minute, कितना आ जा रहा है, 10 minute, so यह machining time हुआ, 10 minute आपको एक component को बनाने में लगेगा, आपको tool life कहां से लिकालना है, सर, tool life के लिए equation दिया है, तो इस पर बोल रखा है कि first change, first change कब करोगे, जब tool खतम होगा, so उसका life कितना है, यह कैसे पता कर सकते हैं, सर, यह equation से पता कर सकते हैं, तो यहां से, सीधा सीधा हमाई tool life निकाल रहा हूं, 80 divided by, आपका V मतलब πाई D, and D कितना है, इसका 200, and कितना हो जाएगा, आपका 150, यह meter per minute में चीए, तो 1000 से डिवाइट कर दिया, yes sir, so यह आपका, लिकल के आजाएगा, tool life, tool life, लिकल के आजाएगा, कितना आ रहा है भई, ठीक, यह आजा रहा है, 0.814 minute, देखो बच्चा, इतना minute में, tool change करना पड़ेगा, इतना minute में, आपका tool change करना पड़ेगा, so पहला tool change करने से पहले, कितना machining हुआ है, यह कैसे पता चलेगा, इतना time में, आपको tool change करना है, इतना time तक चलना चाहिए था, लेकिन इससे कम चल रहा है, तो percentage of, 100% के लिए क्या चाहिए था, 10 minute कम से कम चलना चाहिए था, लेकिन यह तो बहुत कम चल रहा है, तो वो percentage आप लिकाल सकते हैं, percentage of machining, 0.814, divided by 10, required था 10, मतब, out of 10, आपको मिल रहा है कितना, 0.814 into 100, यहां से percentage आजाए जाएगा, 8.14% is going to be answer, that is your option, 8 should be correct for this question, चली आगे बढ़े, देखो इस परकार के questions, अभी तक जो सवाल देखे, कहीना कहीन मेरा मानना है, कि अच्छे सवाल है, आसान है, लेकिन अच्छा क्यों है से, अच्छा इसलिए क्योंकि, कुछ न कुछ twist है सवाल में, कुछ इस तरीके की बाते पूछी गई है, जो शायद आपको उस समय, उस particular exam time में, crack करना, थोड़ा सा मुश्किल होगा, तो अभी से हम उस तरीके की चीजों पे, आदर डालेंगी, इसमें क्या awareness is important, दिमाग खुला रखना important है, चलिए आगे बढ़ते हैं, theoretical question है, question number six, एक MSQ question था, कहारे है, products formed by metal forming process are generally stronger than the other manufacturing processes, because there is volume change occurs in metal forming, metal forming में, हम plastic deformation ही पढ़ है, that is your volume constant, तो पहला option तो नहीं होगा, ठीक है, these processes are always performed as cold working condition, नहीं है, हम cold, hot, warm, और isothermal, यह सब देखे हैं, so नहीं भाई, these processes involve large amount of plastic deformation, yes, करता है, plastic deformation करता है, metal forming, large amount of plastic deformation, आपको देखने को मिलता है, it is possible to control grain flow in specific direction, yes, आपका किसमे, cold metal forming में, यह देखने को मिलता है, इसका answer होने वाला है, बड़ा simple सा सवाल था, अगर basic आपका वर किया है, metal forming में, class का lecture ही सुने होंगे, तो आप अराम साहे, इसको कर पा रहे थे, ठीक, आगे बढ़ते हैं, question number seven, अच्छा सवाल है, कहारा है, in direct extrusion process, 400 mm long, cylindrical billet with initial diameter of 80 mm, अच्छा, चली, billet का length दे राखा है, आपको 400 mm, और initial diameter, आपको दे राखा है, D final आपको दे राखा है, 40 mm, assume that the redundant work is 30% of the ideal work, ideal work, let us assume WI is the ideal work, अच्छा, ये ideal work क्या होता है, yes sir, ideal work in the extrusion is the mean flow stress, yes sir, into, force लिखा ले, आपका work done, देखो, work done क्या है, force into velocity sir, so ideal work, yes, और यहाँ पर, sorry, work done velocity नहीं, यहाँ पर, आपका distance, तो distance क्या होगा length, जितना billet होगा, उतना length आपको travel करना पड़ेगा, बिलकु sir, so f i into length, so f i, ideal force कितना हो जाएगा, ideal force आपका हो जाएगा, mean flow stress, into, area, initial area, that is your pi by 4, d naught square, मतलब 80 square, यह mega pass करना है, तो यह newton में आजाएगा, और last में, यह आपको meter में convert करना रहेगा, मतलब 0.4, 0.4, so यह क्या मिल जाएगा, आपका ideal work मिल जाएगा, यह क्या मिल जाएगा, ideal work, क्या है रहा है, कि उस पर redundant work हो रहा है, जो कि 30% है, ideal work का, of deformation, and, friction work is 25% of the total work, मतलब आपका, यहाँ पर अगर मैंने कहा, Wt is the total work, तो यह क्या होना चीए, यह होना चीए, ideal work, plus, redundant work, plus, friction work, ideal work, redundant work, friction work, so, तीनों को मिला के, आपका total work, रहेगा, extrusion, यह वाला extrusion process, yes, so, यहाँ पर बोल रखा है, कि आपका जो redundant work है, वो कितना है, 30% of ideal work, so, यह 0.3, WI के बराबर हो जाएगा, yes, और जो W app है, वो कितना है, आपका 25% of total work, so, total work का 25%, yes, so, यह WT हो जाएगा, so, इधर आपका यह हो जाएगा, इधर आके minus हो जाएगा, मतलब 0.75 WT, and 1.3 WI, yes, यह आपको देखने को मिलेगा, so, आपको पूछा क्या है, the force required for the extrusion is, so, अगर मैं final work done लिका लूँ, so, force into length, yes, force into length, यह तो आपका क्या हो गया, यह ideal work done है, so, वैसे ही है, अगर मैंने यहाँ पर final work done लिखा, so, final work done में आपका क्या लिका लाएगा, यह वाला जो force है, यह तो अभी ideal force है, आप चाहो तो इसकी value पूट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर देखिए, logically हम बात कर रहे हैं, तो आराम से आपका बन जा रहा है, बिल्कुल से, so, यहाँ से आपका यह हो जाएगा, wt total work done is equal to 1.3 into wi divided by 0.75, 0.75 is equal to force into length, length कितना है आपका, 0.4, 0.4, wi की value क्या है, यह है, put the value, sigma fm दे रखा है क्या question में directly, average flow stress, yes, दे रखा है, 250, अगर नहीं दिया रहता, तो average flow stress आपको लिकाला रहता, ठीक, so, यहाँ से आपका app, लिकालाएगा, wi की value यह जो है, यहाँ पर, sigma fm की जागा, 250 megapascal पूट कीजे, और, यहाँ से app लिकालाएगा लिजे, this is the extrusion force app, app is equal to, यहाँ पर, जो देखने को मिल रहा है, किस में पूछा है, आपका, mega newton में पूछा है, यह जो app आ रहा है, यह आरा, 3.02 mega newton, 3.02 mega newton, so, value पूट कीजे, यह कितना हो जाएगा, आपका 250 megapascal, बाकि तो वह ही है, 0.4, ठिक, यस, so, यहाँ पर, यह value put करेंगे, उसके बाद, वहाँ से 0.4 से इसको डिवाइट कर देंगे, तो इतना force आपका आ जाएगा, सवार अच्छा था, सवार इसलिए अच्छा था, क्योंकि कहीं न कहीं आपको फिड से, आपके दिमाग के साथ, खेलने का प्रयास किया गया है, जाते सभी चीज है, बस उसको सेई सप्लाई करेंगे, तो मिल जाएगा answer, ठीक, आगे बढ़ा होगा, अगला सवार, Q8. Kinaire a metal alloy has been tested in tensile test with the following results, for the flow curve parameter, strength coefficient k is equal to 625 MePascal, and is equal to 0.25. Now testing of same material is done in compression test at its starting height and diameter आपका initial height and initial diameter दे रखा है ठीक यहां से final diameter भी लिका सकते हैं क्योंकि आपको final height दे रखा है कह रहा है assuming that the cross section increases uniformly the load required to compress the specimen of height of 50 mm is so final height इसका कितना हो जा रहा है 50 mm so this is nothing but a forging process दोस्त forging process की तरह ही काम करेगा याद रखना इस पे finally आप क्या कर रहा है और compress करते जा रहा है तो last में जो stress होगा 50 mm पे 50 mm पे जो instantaneous stress मिलेगा वो कहां से मिलेगा flow curve से आपका यहां पे जो flow stress होगा that is your k into epsilon t to the power hand yes यह flow curve so यह instantaneous stress लेना रहेगा mean flow stress नहीं ले सकते average stress नहीं ले सकते जहां रखना forging पड़े है न यह गलती नहीं करना अनिया था number जाएगा आपका समझें क्या बोला मैं mean flow stress ले दोगे तो खताम आपको तो यह से instant पे लिकाना ना maximum force यह this is nothing but a case of forging so yes यहां से आप लिका सकते है अच्छा d final d app आपको क्या से लिका सकते है sir hi 70 into di square that is your 25 square divided by 50 का square root so यहां से d app मिल जाएगा d app कितना आ रहा है 29.58 mm यह d app मिल जाएगा so यहां से आप flow stress लिका सकते है यह सब flow stress लिका सकते है अच्छा flow stress के लिए आपको तो epsilon t चीए so epsilon t epsilon t is equal to log h i by h f मतलब log 70 by सिधा सिधा 50 कर दीजे यह आ जा रहा है 0.336 so यहां से आपका इस particular strength पे stress कितना आ रहा है वो लिका लेंगे k कितना है 625 MPa into epsilon t मतलब 0.336 to the power n मतलब 0.25 यह आपका आ रहा है 475 लगवग मतलब approximately इसको मैं 476 सिधा लिग देता हूँ मेगा पासकल इतना हा रहा है क्या यह आपका flow stress हो गया मतलब उस extent पे कितना stress लग रहा है यह पते चल गया तो यार मुझे तो लिकालना है force किलो newton में so force is equal to क्या हो जाएगा जो आपका flow stress उस extent पे होगा into आपका final cross sectional area उस समय जो final cross sectional area होगा वो so sigma app that is your force 76 mega pascal यहां पी हो जाएगा पाइगा पाइगा 4 final diameter yes sir that is your 29.58 square so यह भी mm में होगा यहां से आपका यह जो app आ रहा है kilo newton में 327.117 kilo newton this is going to be answer यह आपका answer हो जाएगा 327.117 kilo newton ठीक so अच्छा सवाल अच्छा सवाल इसलिए क्योंकि कि आपको क्या होता है कि drawing पढ़ते हैं हम extrusion पढ़ते हैं हम पढ़ते हैं rolling so उसमें क्या होता है mean flow stress का इस्तेमाल होता है लेकिन जो forging है उसमें instantaneous stress ही consider करके चलते हैं ध्यान रखना चेक चलिए आगे बढ़ना okay question number nine क्या कह रहा है a hole of diameter यह sheet metal working का है यह कह रहा है a hole of diameter 70 mm is to be punched in a sheet metal of thickness 6 mm ठीक है diameter दे रख है 70 mm जो की punch कर रहा हो आपका जो thickness अब वो दे रख है 6 mm the ultimate shear strength is 450 Newton per mm square with normal clearance on the tools cutting is completed at 40% penetration of punch penetration आपको दे रख है 0.4 लिक देता हूं सिदा सिदा 40% penetration yes sir if a shear of 2 mm shear आपको दे रख है 2 mm is provided on the punch the minimum force required with the shear punch is आपको यहाँ पर force लिकालना है yes sir so यह जो pt है penetration यह p है p into t मतलब 0.4 into 6 इसको check करते हैं अच्छा यह कितना आप चेक कर लेते हैं यहार at 2.4 mm 2.4 mm so यह 2.4 mm आ रहा है बिल्कुछ 2.4 mm आ रहा है तो जो pt है वो क्या s से जादा है क्या yes sir pt is greater than s तो इस समय जो आपका app का formula होगा वो हो जाएगा app maximum into pt क्योंकि share provide कर रहा है तो divided by share plus pt correction factor के सान yes sir so this is going to be your formula और यहाँ पे जो maximum होगा वो length of cut कितना हो जाएगा pi into d मतलब 7t pi lt t कितना है 6 lt tau yes sir into pt मतलब आपका यह सी जा सीदा 2.4 लिख देता हूं divided by 2 plus 2.4 किस में पूछा है किलो न्यूटन में पूछा है तो इसको thousand से और divide कर दीजे तो सीजा सीजा आपका force आ जाएगा कितना आ रहा है 323 किलो न्यूटन 323 किलो न्यूटन 23.869 किलो न्यूटन आपका यह आंसर हो जाएगा ठीक अब टू आपका जो डाए का डामेटर है वो पूछ रखा है डाए का डामेटर कितना होगा 30 mm पंच का डाया 30 mm सो 30 से ज्यादा होगा obviously डाए का डामेटर सो यह एक लाइन में हो बन जाना चलिए आपका डाए डामेटर इस इक्वल टू जो डाया होगा that is your 30 प्लस आपका डामेटरल क्लियरंस मतलग 2 इंटू 0.0032 ठीकनेस कितना है 2 mm रूड ओवर टाउ 450 मेगबसकर न्यूटन पर mm उसका बराबर एक छेट तो यहां से आपका यहार है 30.27 mm 30.27 mm should be the answer तो आप देख सकते हैं और और अगर मैं बात करूं तो यह 10 सवाल आपके पेपर में इस तरह के से थे कि कुछ सवाल आपसे आसानी से बन जाते कुछ सवाल में अगर आप दिमाग लगाते तो बिलकुल बन जाते सो दो चीजे पेपर सभी को देना है free of cost है आधे स्टूडेंट तो मतलब बहुत ही लेट में जाकते हैं पता नहीं ठीक हमारी जिम्मेदारी है लोगों तक पहुचाने की तो हम कोशिश करता है यह free of cost टेस्ट है जिसका solution दे रहा हूं और इस पे जिस तरीके की बाते आपको देखने को मिली पूरे टेस्ट में similar आपको gate exam में भी देखने को मिलता है ठीक है दोस्तों तो यह पूरा जो paper है वो check कर लिजेगा आपका जो result है वो community post में 8 pm इसी channel पर आ जाएगा ठीक अभी के लिए मैं विदाई चाहूंगा thank you so much love you all tata bye bye good night चलिए